Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ पालक के पुलाव की रेसिपी। इसमें बहुत सारी सब्जियाँ हैं, जिसे कुछ नहीं भी आता है वो भी इसे बना के खा सकता है। हेल्दी है, सिंपल है और लाइट है, तो आप इसे ज़रूर बना के खाइएगा। और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और लोगों को शेयर कर दीजिए, क्योंकि इसे बनाने में मेहनत भी लगती है। और आप लोग जब सब्सक्राइब करते हैं या कमेंट करते हैं तो उससे मेरे को थोड़ा सा आ, बोलते हैं ना मोटिवेशन मिलता है काम करने के लिए। एज अ हाउस वाइफ भी मुझे लगता है कि हम कुछ कर सकते हैं। तो मैंने एक कूकर लिया है जिसमें एक से डेढ़ चम्मच आप घी डाल लीजिए, उसमें कुछ खड़े गरम मसाला डाल लीजिए। तो मैंने दो तेज़पत्ता, तीन से चार छोटी वाली इलायची, एक बड़ी इलायची और एक छोटा चम्मच जीरा और तीन से चार इंच मैंने सिनेमन का स्टिक डाला है। आप पुलाव biryani बना रहे हैं तो उसमें सिनेमन स्टिक थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा। उसमें मैंने एक प्याज कट करके डाला था, तो उसको मैं साइड में भूनने डाल दी थी। और उसके बाद क्योंकि मेरे पास टाइम कम था तो अलग से मैंने एक पैन में एक चम्मच घी लेके उसमें मिक्स वेजिटेबल मैंने डाली है, जिसमें गोभी है जो हल्का सा उबाला हुआ था उसको साफ़ करने के लिए, साथ में एक आलू, एक कप भर के, एक कटोरी भर के मैंने सोयाबीन, दो से तीन गाजर मैंने लिया है। सब्जियाँ अपने हिसाब से ले सकते हैं, इसको भी हम साइड में भून रहे हैं। आप उसमें पनीर भी डाल सकते हैं। अब हमारा प्याज जब थोड़ा सा वो गोल्डन हो जाएगा उसके बाद इसमें मैंने पालक प्यूरी डाला है। इसे मैंने रात में ही स्टीम करके रखा था क्योंकि वो ख़राब हो रहे थे थोड़े से, तो मैंने पहले ही स्टीम कर दिया था और उसका सुबह में प्यूरी बना के ये रेसिपी बना रही हूँ। आधा किलो पालक को साफ़ करके उबाल के उसका प्यूरी बना के इसमें डाल दीजिए। दो मिनट आप इसको भून लीजिए। इसमें मैंने आधा कप मकई डाला है क्योंकि मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद है मकई, तो इसमें मैंने स्वीट कॉर्न डाला है। साथ में हम इसमें दो चम्मच दही डालेंगे। पालक में ना हल्की सी एक कड़वाहट होती है, उसको ख़त्म करने के लिए आप इसमें दही डाल दें। पालक की आप कोई भी सब्ज़ी बना रहे हो तो उसमें दही की खटास अगर आप डाल देंगे ना तो उसकी कड़वाहट ख़त्म हो जाती है, चाहे वो पालक पनीर हो या फिर नॉर्मल पुलाव बना रहे हो या फिर आलू पालक बना रहे हो। इसमें मैंने एक गिलास धुला हुआ पंद्रह मिनट का भीगा हुआ चावल डाल दिया। घर का ही चावल है, इसको यहाँ पे जीरा राइस बोलते हैं, वही चावल यूज़ कर रही हूँ मैं अभी। इसमें हमने सब्जी जो हल्का सा भून के रखा था वो भी डाल दे रही हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम बहुत कम था, मेरे हस्बैंड को ये टिफ़िन पैक करके देना था तो बहुत ही कम टाइम था, हमको लगता है आधा घंटा के अंदर ही हम इसको पैक कर दिए बना के। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए, तीन से चार हरी मिर्च, क्योंकि मैंने कोई मिर्ची यूज़ नहीं किया है, हरी मिर्च की भी हल्की सी तीखापन हमें चाहिए। और एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पे biryani मसाला डाला है रेडीमेड, अगर नहीं है तो थोड़ा सा गरम मसाला डाल दें, आधा छोटा चम्मच। इसे हम मिला लेंगे, लेकिन मेरा कूकर ये छोटा पड़ गया था क्योंकि ये कोई भी प्लान वाला पुलाव मैंने नहीं बनाता, जस्ट मुझे बनाना था और मैंने वीडियो भी निकाले क्योंकि ये बहुत अच्छा बनता है, तो मैंने दूसरे कूकर में इसे शिफ्ट कर दिया। तो इसमें नमक दो चीज़ याद रखिएगा, पुलाव में पानी और नमक। पानी हमेशा जितना चावल में लगता है उससे थोड़ा कम डालिएगा क्योंकि सब्जियां भी अपना पानी छोड़ता है, थोड़ा सा ये पहले भीगा हुआ भी रहता है। मेरे चावल में ढाई गिलास पानी पड़ता है नॉर्मली एक गिलास में, तो मैं इसमें दो गिलास डाली हूँ। अगर आपके चावल में दो गिलास पड़ता है तो आप एक इंच कम ही डालिएगा, तभी वो पुलाव खिला खिला बनेगा।
दूसरा, इसमें नमक जब आप पानी इसका टेस्ट कीजिएगा तो ज़्यादा नमकीन लगना चाहिए तो आपका पुलाव परफेक्ट नमकीन बनेगा। अगर पानी ही नॉर्मल लगेगा कि जैसे आप खाते हैं तो आपका जो पुलाव है थोड़ा सा नमक उसमें कम हो जाएगा। तो दो चीज़ आप ध्यान रखिएगा, कोई भी biryani या पुलाव बना रहे हैं तो अगर कूकर में इस तरह से बना रहे हैं तो पानी और नमक की मात्रा किस तरह से होनी चाहिए। एक सीटी लगाने तक बस हम इसे पकाएंगे। उसके बाद इसको आप अपने स्टीम में पकने दीजिएगा। जब इसका स्टीम निकल जाएगा उसके बाद ओपन करके आप इसे खा सकते हैं रायता के साथ या किसी चीज़ के साथ। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा।